Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मैथ्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं, जिसका नाम है chapter number 9, Direct Proportion and Inverse Proportion. दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, इसके पहले जो हमारा मैथ्स का लेक्चर हुआ था उसमें हमने जो चैप्टर था हमारा chapter number 8 algebraic expression and operations on them, ये टोटली कंप्लीट किया था। अगर आपने वो पुराने वीडियोस पिछले चैप्टर के नहीं देखे हैं तो प्लीज जाके आप वीडियो सेक्शन में या फिर प्लेलिस्ट सेक्शन पे आपको मिल जाएंगे, जितने भी हमारे मैथ्स के वीडियो बने हैं आप वहां से ढूंढ के देख सकते हो। तो आज एक हम एक नया चैप्टर शुरुआत करने जा रहे हैं और आज जो शुरू हो रहा है दोस्तों आप लोग का पार्ट 2 शुरू हो रहा है, यानी कि मैथ में आपके दो पार्ट है। आप अपने टेक्स्ट बुक अपने हाथ में देखोगे तो जो स्टार्टिंग का पेज होता है सिलेबस वाला, ठीक है ना, सेकंड या थर्ड पेज आप देखोगे तो उसमें आपके जितने भी चैप्टर्स है आपको दिखेंगे। तो पहले जो आठ चैप्टर थे वो आपके पार्ट 1 थे और अभी अगले जो 7 या 8 चैप्टर है वो आपके पार्ट 2 है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पार्ट 2 का समझ लो शुरुआत होने जा रही है मैथ्स की, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट होने वाला है। लगभग मोर देन 50% हमारा सिलेबस भी कंप्लीट हो गया, तो बहुत ही अच्छे से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं हमारे मैथ्स सब्जेक्ट में। तो आपको अच्छा लग रहा होगा ये चीज़ को देखते हुए ना, आप लोग के लिए हम ऐसे ही एफर्ट्स लगा के आगे भी वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो आज जो हम लोग का टॉपिक है जिसका नाम है chapter number 9 Direct Proportion and Inverse Proportion, बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है जिसमें आज हम लोग पहला लेक्चर, लेक्चर नंबर 1 देखने वाले, जो कि आज एक बेसिक इंट्रोडक्शन वाला वीडियो रहने वाला है, क्योंकि आपको मैंने बताया था कि पहला जो वीडियो होता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कोई भी चैप्टर के लिए, क्योंकि उसमें हम लोग बेसिक चीजें पढ़ते हैं, कंसेप्ट पढ़ते हैं। तो बेसिक चीजें की बात करें, कंसेप्ट की बात करें, तो ये आपको पहले लेक्चर में ही मिलता है, जिससे आप लोग आगे के जो लेक्चर है आपको बहुत ही आसा, बहुत ही ज्यादा आसानी होती है, ठीक है। ओके, तो अब मैं बात करूंगा Direct Proportion या फिर Inverse Proportion की। तो पहली बात तो प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है ये आपको मैं बताता हूं। जैसे कि हम लोग कोई भी दो चीज को कंपेयर करते हैं, करेक्ट है, दो चीज को हम लोग कंपेयर करते हैं तो एक दूसरे के फॉर्म में लिखते हैं। Let suppose अगर मैं बात बोलूं आपको कि मैं बोलूंगा कि यहां पे मेरे पास 5 रुपया है, ठीक है, और समझ लो मेरे को पॉकेट मनी मिलता था 100 रुपया, ठीक है ना, मेरे को महीने में 100 रुपये पॉकेट मनी मिलता था और मैं हर दिन जो है 5 रुपए खर्च करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा 5 आउट ऑफ 100 हो गया। जैसे कि एक सब्जेक्ट होता है कि फॉर एग्जांपल मेरा सब्जेक्ट है 100 मार्क्स का और उसमें से मुझे मार्क्स मिले हैं 80 मार्क्स, तो ये क्या हो गया, एक प्रपोर्शन हो गया। तो वैसे ही इसमें Direct Proportion होता है, इनडायरेक्ट Proportion होता है। जैसे जैसे हम लोग आगे जाएंगे, लेक्चर में आगे बढ़ेंगे, वैसे वैसे हम लोग ये जो Direct Proportion क्या होता है, इनडायरेक्ट Proportion क्या होता है, इसकी बात करेंगे। लेकिन आज जो है सिर्फ बेसिक पढ़ना है, इसमें मैं आपको बताऊंगा Direct Proportion की शुरुआत करके कि क्या होता है Direct Proportion एंड कैसे उसको हम लोग कंपेयर कर सकते हैं। फिर आपको एक एग्जांपल आज सॉल्व कराऊंगा जो कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट लगेगा। ओके, तो शुरुआत करते हैं यहाँ पे। सबसे पहली बात, कुछ यहाँ पे डायग्राम्स आपको दिख जाएंगे। आप देखोगे सबसे पहला ही पेज नंबर जो है आपका, that is Direct Proportion and Inverse Proportion, जो आपका चैप्टर नंबर 9 है, वहां पे आपको देखने मिल जाएंगे कि बहुत ही अलग अलग टाइप के यहाँ पे डायग्राम्स बनाए हुए हैं, ठीक है ना, सर्कल के आपको देखने मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो सर्कल के डायग्राम बनाए हुए हैं ये आपको क्या बता रहा है, एक तरीके के Direct Proportion बता रहा है, क्योंकि आप टॉपिक जब देखोगे तो ये बता रहा है Direct Proportion किस तरह हो रहा है, करेक्ट है। अब ये जो Direct Proportion आपको दिख रहा है, पेज नंबर 63 पे जरूर देखना, आपके पास टेक्स्ट बुक होगा। तो let suppose I am ड्राइंग अ डायग्राम फर्स्ट, ठीक है ना। एक सर्कल है मेरे पास, ठीक है, दिस इज अ सर्कल। अगर मैं बात करूं यहाँ पे मैं एक सेंटर जो होता है आपका, सेंटर से एक लाइन को पास कर दूं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डायमीटर बोलते हैं, करेक्ट है। तो अगर मेरा सर्कल से एक डायग्राम बना रहा हूं मैं, उसमें से एक डायमीटर मेरा पास हो रहा है, तो इसका मतलब ये हो रहा है कि यहां पे डायमीटर कितना है, एक है, ठीक है ना। मैं क्या बोलूंगा, डायमीटर कितना है, वन है, करेक्ट है। लेकिन वो जो डायमीटर वन बनाया है तो उसके वजह से हमारा जो सर्कल है वो कितने पार्ट में डिवाइड हो गया, यहाँ पे वो हो गया दो पार्ट में डिवाइड, करेक्ट है। मैंने एक डायमीटर बना दिया, पता है आपको डायमीटर क्या होता है, दैट इज रेडियस का डबल। यहाँ से जो होता है, for example this is my centre point, तो इसको हम लोग सिर्फ क्या बोलते हैं, रेडियस बोलते हैं, इसको भी रेडियस बोलते हैं, लेकिन पूरा कंसिडर करूंगा तो उसको डायमीटर बोलते हैं। ये आपको पता है, आपने बहुत पहले सर्कल की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी। तो मैं बोलूंगा कि ये जो सर्कल था इसमें क्या हो गया, वन बाय टू हो गया, यानी कि एक डायमीटर, लेकिन वो डायमीटर ने सर्कल को दो हिस्सों में डिवाइड किया। लेकिन अगर मैं क्या करूं, एक और डायमीटर ड्रॉ करूं, लेट सपोज मैंने इस तरफ से भी एक डायमीटर ड्रॉ कर दिया, तो अब मेरे पास जो डायमीटर है वो कितने हो जाएंगे दोस्तों, ये तो वन बाय टू रहने दो। अब मेरे पास जो डायमीटर है वो कितने हो गए, टू हो गए, और इसके वजह से हमारा सर्कल कितने हिस्सों में डिवाइड हो गया, टोटल चार हिस्सों में डिवाइड हो गया। तो मैंने लिख दिया टू बाय फोर, करेक्ट है। इसका मतलब क्या हो रहा है, एक और चलो बता देता हूं आप लोग को, एक और लेट सपोज मैंने डायग्राम को सॉरी डायमीटर को ड्रॉ कर दिया, ठीक है ना, एक और डायमीटर को ड्रॉ कर दिया, तो हमारा डायमीटर कितने हो गए टोटल, तीन हो गए, इस बार तीन हो गए। और हमारा सर्कल कितने पार्ट में डिवाइड हो रहा है, काउंट कर लो, one two three four five six, six हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, तो ये हो गया सिक्स। वैसे हम लोग चार करेंगे तो ये आठ हो जाएगा, करेक्ट है, करके देख लो आप लोग, ये आठ हिस्सों में डिवाइड होगा। तो मतलब क्या हुआ कि जितना हम लोग डायमीटर को बढ़ाते जा रहे हैं, जितना डायमीटर्स को हम लोग इंक्रीज करते जा रहे हैं, उतना ही इंक्रीज डबल डबल रेट से हमारा जो डिवीजन ऑफ सर्कल है वो बढ़ते जा रहा है। मतलब एक था तो दो हुआ हिस्से में, दो था तो चार, तीन था तो छह, चार तो आठ, पांच रहेगा तो दस हो जाएगा, छह रहेगा तो ट्वेल्व हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, जितना हमारा हम लोग डायमीटर को इंक्रीज कर रहे हैं उतना ही हमारा जो डिवीजन ऑफ सर्कल है वो भी इंक्रीज होता जा रहा है। इसका मतलब क्या है, ये एक Direct Proportion है, क्योंकि टॉपिक हम लोग वही पढ़ रहे हैं ना दोस्तों। यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं हेडिंग में, सबसे पहला जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं, ये जो मैंने आपको बताया, ये एक Direct Proportion का टॉपिक है कि जैसा हम लोग अगर एक चीज को इंक्रीज करते हैं, ठीक है ना, अगर मैं क्या करूं दोस्तों, एक चीज को इंक्रीज कर रहा हूं तो दूसरा चीज ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो रहा है। अगर मैं डायमीटर को इंक्रीज करते जा रहा हूं नंबर ऑफ सर्कल्स में, तो मेरा जो नंबर ऑफ सर्कल्स के अंदर जो डिवीजन हुआ है वो भी इंक्रीज होते जा रहा है। तो ये होता है Direct Proportion. और इसी का उल्टा होता है Inverse Proportion, जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूं कि अगर मैं कुछ चीज बढ़ा रहा हूं जिसकी वजह से कुछ चीज जो है वो कम हो रहा है, तो वो रहेगा Inverse Proportion. तो वो हम लोग आज बात नहीं करेंगे, उसको हम लोग करेंगे कभी और, लेकिन आज हम लोग को सिर्फ और सिर्फ Direct Proportion पढ़ना था, तो ये बेस्ट एग्जाम्पल था Direct Proportion को पढ़ने का। तो उम्मीद करता हूं क्या होता है Direct Proportion ये आपको समझ में आ गया होगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल यहां पे दिया हुआ है चिल्ड्रन एंड नोटबुक्स का, इसको भी फटाफट से ले लेते हैं आप लोग के लिए, ठीक है। एक कॉलम दिया हुआ है आपके टेक्स्ट बुक में देख पाओगे, पेज नंबर 63 स्टार्टिंग का पेज है, ठीक है। तो इसमें एक कॉलम दिया हुआ है, इसमें चिल्ड्रंस दिए हुए हैं। तो लेट सपोज क्या बोला है कि नंबर ऑफ चिल्ड्रंस है, यहाँ पे मैं वो कॉलम को नहीं बढ़ाऊंगा क्योंकि आपके पास आपके पास टेक्स्ट बुक जरूर से होगा, आप लोग देख लो उसमें। तो कॉलम किस तरह दिया हुआ है, चिल्ड्रंस, नंबर ऑफ चिल्ड्रंस जो है यहाँ पे दिए हुए, ठीक है ना। मैं लिख दिया नंबर ऑफ चिल्ड्रंस, ठीक है। नंबर ऑफ चिल्ड्रंस को मैं कितना नंबर ऑफ नोटबुक्स दे रहा हूं, तो नंबर ऑफ नोटबुक्स या फिर डायरेक्टली नोटबुक्स लिख देता हूं यहाँ पे, ठीक है। नोटबुक्स मैंने लिख दिया, ओके, नंबर ऑफ नोटबुक्स लिख दिया, ओके। तो स्टार्टिंग में बोला है कॉलम में आप देखोगे तो 15 चिल्ड्रन जब थे तो मैंने 90 नोटबुक दिया, 15 चिल्ड्रन थे तब मैंने 90 नोटबुक्स दिया, करेक्ट है। अब उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे आ, बोला है कि 12 जब स्टूडेंट्स थे तो मैंने कितना नोटबुक दिया है, 72 दिया हुआ है, ठीक है। फिर जब 10 स्टूडेंट्स थे तो मैंने 60 दिया हुआ है, ठीक है। 10 स्टूडेंट्स थे जब 60 दिया हुआ है। And last but not the least 5 student थे तो हम लोग कितना दिए हैं, थर्टी, थर्टी नोटबुक्स दिए। तो आप इसको कंपेयर करो। सबसे पहली बात ये, अगर आपको कोई पूछता है बताओ कि ये डायरेक्ट है कि इनडायरेक्ट है, तो आप क्या बोलोगे, डायरेक्ट है। क्यों डायरेक्ट है दोस्तों, तो यहाँ पे आप ध्यान से, ध्यान से देखना कि अगर मेरे 15 स्टूडेंट्स थे तो मैंने उसको 90 नोटबुक दिया, इसका मतलब एक को कितना दिया होगा, डिवाइड करके देख लो, 15 के टेबल में 15 वन 15 होता है और 15 सिक्स नाइनटी होता है, मतलब एक स्टूडेंट को मैंने 6 नोटबुक दिया होगा, करेक्ट है, समझ में आ रहा है दोस्तों। तो मतलब एक स्टूडेंट को मैंने 6 नोटबुक दिया है तो दो स्टूडेंट को कितना दूंगा, 12 दूंगा, तीन स्टूडेंट को कितना दूंगा, 18 दूंगा, चार स्टूडेंट को कितना दूंगा, 24 दूंगा, पांच स्टूडेंट को कितना दूंगा, 30 दूंगा, पांच स्टूडेंट 30 आ रहा है, देखो बराबर है। इसका मतलब हमारा ये सब जो रेशियो दिए हुए हैं, जो प्रपोर्शन दिए हुए हैं, वो एकदम करेक्ट दिए हुए हैं और राइट दिए, और साथ ही में ये कौन से है, Direct Proportion है, क्योंकि अगर मैं अपने स्टूडेंट्स को बढ़ाऊंगा तो मेरा जो नंबर ऑफ नोटबुक्स है ये भी ऑटोमेटिकली क्या होते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ रहा है। जैसे कि आपने देखा एक स्टूडेंट है तो छह नोटबुक हुआ, पांच स्टूडेंट है तो तीस नोटबुक हो गया, दस स्टूडेंट है तो डबल हो गया, सीधा साठ हो गया, फिर और बारह स्टूडेंट है तो सेवेंटी टू हो गया, वैसे बीस स्टूडेंट रहेंगे तो सीधा मल्टीप्लाई बाय सिक्स कर दो, यानी कि ट्वेंटी सिक्स वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो जब बीस स्टूडेंट रहेंगे तो एक सौ बीस नोटबुक बांटने पड़ेंगे। तो समझ में आ रहा है, करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर एग्जांपल आपको समझ में आ गया है कि किस तरह से हम लोग Direct Proportion को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। अभी तो एकदम बेसिक इंट्रोडक्शन ही पढ़ रहे हैं। एक और एग्जांपल आपको लेता हूं जो कि आज का आखिरी एग्जांपल है, क्योंकि आज का लेक्चर मैं थोड़ा छोटा ही रखने वाला हूं ताकि आप लोगों को थोड़ा रिलैक्स भी लगे, एंड साथ ही में क्योंकि अभी अभी हमने आठवां चैप्टर भी कंप्लीट किया है जस्ट प्रीवियस दिन में, एंड आज जो है थोड़ा बेसिक लेवल पर शुरुआत करेंगे, तो बहुत ही अच्छा चैप्टर है, काफी अच्छा सिलेबस चल रहा है, तो कोई घाई करने की जरूरत नहीं है, बहुत अच्छे से हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। एक एग्जाम्पल है, हाँ एक एग्जांपल क्या बोला यहाँ पे जो कि है बहुत बेहतरीन है, पहले इसको रफ कर लो फिर मैं बताता हूँ। आप अगला पेज नंबर आ जाओ, 64 पेज नंबर पे आ जाओ, तो आपको एक एग्जांपल दिखेगा टॉप पे, ठीक है, उसको हम लोग सॉल्व करते हैं। बहुत ही मजेदार एग्जांपल है, एंड ऐसे ही टाइप के एग्जांपल आपके क्वेश्चन आंसर्स यानी कि जो आपके प्रैक्टिस सेट हो गए या फिर जो आपके एग्जाम्स आएंगे तो उसमें ऐसे टाइप के क्वेश्चंस पूछेंगे। तो किस प्रकार पूछेगा, एक क्वेश्चन है कि if 10 pen cost 60 rupees, मतलब क्या बोल दिया यहाँ पे, एग्जाम्पल में लिख देता हूं यहाँ पे, एग्जाम्पल कितना है, ऐसे डायरेक्ट लिखा हुआ एग्जाम्पल, कोई बात नहीं, पेज नंबर 64 पे आप देख लेना। क्या बोला है, अगर 10 पेन का जो कीमत है यानी कि कॉस्ट जो है 10 पेन का वो है 60 रुपीज, मतलब 10 पेन अगर किसी ने खरीदा तो उसका जो कॉस्ट है वो कितना है, 60 रुपीज है, ठीक है ना, लिख दिया मैंने 10 पेन का कॉस्ट 60 रुपीज है। तो what is the cost of 13 pen, मतलब अगर 10 पेन खरीदा तो 60 रुपया लगेगा, तो अगर मैं 13 पेन खरीदूंगा, 13 पेन खरीदूंगा, 13 पेन खरीदूंगा तो मुझे कितना पैसा लगेगा ये मुझे निकालना है, ठीक है ना। क्वेश्चन मार्क डाल दिया मैंने, क्वेश्चन मार्क थोड़ा अच्छे से लिख दे, दिस इज क्वेश्चन मार्क, मतलब मुझे पता नहीं है। तो इसको हम लोग सॉल्व करना है by using the Direct Proportion. तो कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं, एक कंसिडरेशन आपको करना पड़ेगा, इसको बहुत सारे मेथड होते हैं सॉल्व करने के लिए, लेकिन जो हमारा सिलेबस है अभी आप जो पढ़ रहे हो सेवन स्टैंडर्ड के हिसाब से, उसके हिसाब से बताऊंगा। सबसे पहले आपको मानना है लेट द कॉस्ट ऑफ, आपको पता नहीं है ना 13 पेन का कितना रुपीज है, आपको पता नहीं है, तो आपको मानना पड़ेगा कि let the cost of 13 pen, कि 13 पेन का जो कॉस्ट होगा वो कितना होगा, एक्स रुपीज होगा। मैंने मान लिया कि ये जो भी होगा 13 पेन का कॉस्ट वो कितना होगा, एक्स रुपीज होगा, ये मैंने मान लिया। अब ये करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है कि आपने 10 पेन खरीदा सबसे पहले, कितने रुपए में खरीदा उसका उसका प्रपोर्शन बना दो, क्योंकि प्रपोर्शन बनाना तो अभी अभी मैंने आपको सिखाया इसके पहले जितना भी था कि एक स्टूडेंट था तो उसको छह नोटबुक लगा तो उसके नीचे लिखा था, वैसे ही अगर दस पेन खरीदा तो उसको साठ रुपया लगा, करेक्ट है। तो वैसे ही वो अगर तेरह पेन खरीदेगा तो उसको कितना लगेगा, एक्स रुपीज लगेगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक्स माना है। अब इसको सॉल्व कर लो, ऐसा आपने सॉल्व किया हुआ है पहले भी दोस्तों, बस सॉल्व कर लो दोस्तों। कैसे सॉल्व करोगे, x multiply by cross multiplication होता है ना, बीच में जब भी इक्वल आता है ना और ऐसा रहेगा, एक के नीचे एक रहेगा, बीच में इक्वल रहेगा, एक के नीचे एक रहेगा, तो हमेशा क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना दोस्तों, सबसे बेस्ट तरीका होता है इसको सॉल्व करने का। तो टेन मल्टीप्लाई बाय एक्स कर दो तो हो जाएगा ten x, ten multiply by x कितना हो गया, टेन एक्स हो गया, बीच में इक्वल है, बीच में इक्वल आ जाएगा, करेक्ट है। फिर ये थर्टीन जो है सिक्सटी से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय थर्टीन कर दो, सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय थर्टीन। अगला स्टेप यहाँ पे करके दिखाता हूँ, ठीक है, स्पेस। तो ये ten x is equal to sixty multiply by thirteen हो गया। अब एक्स जो है हमारा, एक्स कितना होगा, सिर्फ मुझे एक्स का वैल्यू निकालना है ना, तो एक्स जो रहेगा ये सामने में ऐसे ही रहेगा, that is sixty multiply by thirteen ऐसे का ऐसे ही रहेगा। और यहाँ पे जो टेन एक्स के साथ था तो एक्स ने अकेला कर दिया खुद को, और टेन जो इसके साथ था उसको नीचे भेज देगा, नीचे आ जाएगा ना ये, तो ये टेन नीचे आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, बहुत सिंपल है सॉल्व करना। टेन वन जा टेन हो गया एंड टेन सिक्स जा सिक्सटी हो गया, सिक्सटी को कट कर दिया टेन ने, और ये सिक्स बचा और थर्टीन बच गया, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय थर्टीन कितना होता है, थर्टीन सिक्स जा होता है सेवेंटी एट, ठीक है। तो थर्टीन सिक्स सेवेंटी एट होता है, लिख दिया सेवेंटी एट। और एक्स क्या माना था मैंने, एक्स रुपीज माना था, तो x is equal to seventy eight rupees, ऐसा एक बॉक्स बना के लिख दो। एंड फाइनली लास्ट में एक कंक्लूजन भी लिख सकते हो कि कॉस्ट ऑफ, ठीक है ना, क्या लिख सकते हो, कॉस्ट ऑफ थर्टीन पेन, तेरह पेन का जो कॉस्ट है वो कितना है, सेवेंटी एट रुपया है, थर्टी एट सेवेंटी एट रुपीज, ऐसा आप स्टेटमेंट लास्ट में लिख सकते हो। क्लियर है फ्रेंड्स? तो बहुत ही इजी तरीके का एग्जांपल था, इतना इजी था कि अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है ना तो आप तो खाली ओरली सॉल्व कर पाओगे, मुंह से ही सॉल्व कर पाओगे, लिखने की जरूरत नहीं। लेकिन दोस्तों हम लोग को लिखने के मार्क्स मिलते हैं एग्जाम में, तो जरूर से आप लोग ये स्टेप फॉलो करना, ये स्टेप ही इंपॉर्टेंट है। जैसा मैंने बोला कि हम लोग को कुछ जो स्टेप्स होते हैं उसको फॉलो करना पड़ता है ताकि आंसर निकाल पाए, नहीं तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसके आंसर हम लोग बहुत ईजिली अपने मुंह से ही निकाल सकते हैं, ठीक है। बट आपको ऐसा नहीं निकालना है, आपको आता है लेकिन फिर भी आपको ऐसा प्रोसेस सॉल्व करके स्टेप्स दिखाना है, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे। एक या दो मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेगा, पूरी उम्मीद करता हूं आप लोग जरूर से इसको सॉल्व कर पाओगे। क्लियर है फ्रेंड्स? तो कितना इजी था, दस पेन का साठ रुपीज है तो तेरह पेन का हो जाएगा हमारा सेवेंटी एट रुपया। क्लियर है? तो एक ही एग्जांपल आपको सॉल्व करके दिया होता है यहाँ पे, वो मैंने करा दिया। अब यहाँ पे आज का लेक्चर मैं स्टॉप करूंगा, क्योंकि दोस्तों अगला जो हम लोग को करना है वो है प्रैक्टिस सेट। तो सीधा सीधा आज ही प्रैक्टिस सेट नहीं कराऊंगा, पहला ही लेक्चर है इस पर्टिकुलर चैप्टर का, तो हम लोग थोड़ा सा ब्रेक लेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगला लेक्चर यानी कि यही चैप्टर का जो लेक्चर नंबर टू लेकर आऊंगा, जो कि फटाफट लेकर आ जाऊंगा, आप लोग को बिल्कुल चिंता नहीं करना है, हमारे लेक्चर्स आपको कंटिन्यूस मिल जाते हैं, कोई भी परेशानी नहीं होती है। तो जैसे हमारा इसके आगे का लेक्चर आएगा तो उस पर हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर थर्टी सेवन को सॉल्व करेंगे, जो कि ऐसे ही क्वेश्चंस उसमें रहने वाले, काफी मजा आने वाले करने में। तो आपको बस हमारे साथ बने रहना है। एंड ये पर्टिकुलर वीडियो जो नया चैप्टर हमने शुरुआत किया है कैसा लगा है आप लोग प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर करो दोस्तों। एंड बता दो कि सर ने एक और बेहतरीन चैप्टर शुरुआत किया है जो कि कितना इंपॉर्टेंट है। एंड ये रियल लाइफ एग्जाम्पल के ऊपर बेस है कि आपको जब मार्केट में जाओगे कि दस पेन अगर इतने रुपए का है तो आपको तुरंत अगर डिसीजन लेगा कि अगर मैंने दस पेन साठ रुपए में खरीदा तो तेरह पेन कितने में खरीदूंगा। तो ऐसे रियल लाइफ एग्जाम्पल के लिए ये सब सीखना बहुत जरूरी होता है दोस्तों, ये सब आपको प्रैक्टिकली काम आते हैं। इसके लिए मैं बोल रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, फटाफट से सबको शेयर करना, सबको बताओ। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.